आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ यूपी के मशहूर नाश्तों में से एक भकोसे की रेसिपी। इसको गोजा, dal ka pitha, pangojha और दाल फरा के नाम से भी जाना जाता है। ये एकदम आसान रेसिपी है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। आज हम भकोसे बनाने जा रहे हैं। इसमें डालने के लिए सभी Ingredients आपको आसानी से घर पर मिल जाएंगे। इनको चावल के आटे से भी बनाया जाता है, पर आज इसको हम गेहूं के आटे से ही बनाकर तैयार करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं रिचा स्वागत करती हूँ आपका अपने YouTube channel Chatpati Richa में। आज हम बनाने जा रहे हैं भकोसे। तो चलिए देख लेते हैं मैं भकोसे कैसे बनाती हूँ। भकोसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए चने की दाल। यहाँ मैंने एक बाउल चने की दाल ले ली है। इसको हम बड़े बाउल में निकाल लेंगे और अब इसको 4 से 5 बार साफ़ पानी में धो लेंगे। दाल को धोकर 5-6 घंटे के लिए अब हम इसको भिगाकर छोड़ देंगे। अब हम यहाँ पर लेंगे थोड़ा सा आटा, उसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और 1 चम्मच ऑयल। अब ऑयल और नमक को आटे के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। डो बनाने के बाद इसको हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। ऑयल और नमक अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसका एक डो तैयार कर लेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर। हमारा डो लग चुका है। अब देख लेते हैं दाल। दाल हमारी अच्छे से भीग चुकी है। अब इसका सारा पानी निकाल कर इसको ग्राइंड कर लेते हैं। इसमें मैं डाल रही हूँ कुछ लहसुन की कलियाँ और हरी मिर्च। इसका हम दरदरा सा ऐसे पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। अब पेस्ट को हम निकाल लेंगे एक बाउल में और ऐड करेंगे इसमें नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। यहाँ मैंने एक छोटा चम्मच नमक यूज़ किया है। नमक को दाल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम कुछ लोई बनाकर तैयार कर लेंगे और एक लोई को सूखा आटा लगाकर रोटी की तरह बेल लेंगे। पर इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है, इसको हम रोटी से थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे और ये बहुत ज़्यादा बड़ी भी नहीं बनेगी, थोड़ा हम छोटा ही साइज़ का रखेंगे। मैंने कुछ इस तरह से एक रोटी बनाकर तैयार कर ली और बाकी रोटी भी हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ दाल की Stuffing. यहाँ मैं 2 से 2.5 चम्मच Stuffing एक रोटी में डाल रही हूँ। अब चारों तरफ हम इसके लगा लेंगे ऐसे पानी, बिल्कुल जैसे गुजिया बनाते हैं ठीक उसी तरीके से। और दोनों साइड कुछ इस तरह से उंगलियों की मदद से दबाते हुए इसको चिपका देंगे। इसी तरह हम सारे भकोसे बनाकर तैयार कर लेंगे। वैसे ट्रेडिशनली ऐसे नहीं बनते हैं, आज मैं कुछ अलग बनाने वाली हूँ, वो मैं आपको आगे दिखाऊंगी। अगर आपका ये भकोसा खुल भी जाता है तो जिस तरह से मैं बनाऊंगी उस तरह से आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और सारे भकोसे हमने इसी तरह से बनाकर तैयार कर लिए हैं। भकोसे स्टीम करने के लिए मैंने स्टफ़ करते समय ही यहाँ स्टीमर को गैस पर रख दिया था गर्म पानी करने के लिए। पानी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम भकोसों को स्टीम करेंगे इसमें। वैसे ट्रेडिशनली जो भकोसों को बनाया जाता है वो गर्म पानी में डालकर उनको उबाला जाता है। अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो आप किसी कढ़ाई या भगोने में पानी को गर्म कर लीजिए और जब पानी उबलने लगे तो अपने भकोसों को उसमें डाल दीजिए। 25 से 30 मिनट के लिए उनको उबाल लीजिए। जब भकोसे उबल जाएंगे तो वो अपने आप ही ऊपर आने लगेंगे।
अब यहाँ पर भी स्टीमर में भकोसे को रखकर हम स्टीम करेंगे 20 से 25 मिनट के लिए। 20 से 25 मिनट बाद हम गैस को बंद कर देंगे और भकोसों को निकाल लेंगे एक प्लेट में। अगर आप इस तरह से भकोसे बनाएंगे तो आपके भकोसे फटेंगे नहीं, जबकि जब हम पानी में उबालकर भकोसे बनाते हैं तो कोई ना कोई भकोसा हमारा खुल ही जाता है। आप अपने काम को आसान करने के लिए इस तरह से भकोसे बना सकते हैं। सभी भकोसों को हम ऐसे निकाल लेंगे और ठंडा करने के लिए रख देंगे। ठंडा करने के बाद अब हम एक भकोसे को उठाएंगे और कट करेंगे 3 से 4 पीस में। सभी भकोसों को हम इसी तरह से कट कर लेंगे। और अब चलिए करते हैं इनको फ्राई। सबसे पहले मैंने यहाँ गैस पर चढ़ा दी कढ़ाई। इसमें मैं डाल रही हूँ 1 चम्मच सरसों का तेल। तेल को भी हम अच्छे से गर्म होने देंगे जिससे इसका कच्चापन निकल जाएगा। और जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच सरसों के दाने और हींग। जब हमारे सरसों के दाने अच्छे से चटकने लगेंगे तब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। यहाँ मैंने एक बड़ा प्याज लेकर उसको महीन चॉप कर लिया था और प्याज में एक अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इसको फ्राई कर लेंगे। प्याज हमारा अच्छे से भुन चुका है। अब ऐड कर लेते हैं इसमें कुछ मसाले। यहाँ मैं एक छोटा चम्मच नमक इसमें डाल रही हूँ। ध्यान रहे नमक हमने पहले भी ऐड किया था। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे ऑयल के साथ, जिससे वो पक जाएंगे। मसालों के पकने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे कटे हुए भकोसे। एक बार फिर से मैं आपको याद दिला रही हूँ, हमने नमक जो है वो गेहूं के आटे में भी ऐड किया था और दाल में भी, इसलिए यहाँ पर हम नमक कम ही यूज़ करेंगे। अब सभी मसालों के साथ हम भकोसों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और 2 से 3 मिनट बाद हमारे भकोसे बनकर बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, ये बहुत ही कम तेल में और बहुत ही healthy breakfast है। इसको आप रात के खाने में भी सर्व कर सकते हैं। इससे आपका पेट बहुत जल्दी और आसानी से भर जाएगा। अब भकोसों को हम सर्व कर लेंगे एक प्लेट में। भकोसों के ऊपर गार्निश किया है मैंने थोड़ा सा हरा धनिया और इसको सर्व कर रही हूँ मैं धनिया पुदीने की चटनी के साथ। दोस्तों मेरी वीडियो आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर और subscribe my channel. Thanks for watching my video. Have a good day. Enjoy कीजिए इसको अपनी फैमिली के साथ।